Hello everyone, welcome back again बेटा। तो कहिए कैसे हो आप सब। तो आज हम डिस्कस करेंगे आपकी chapter number 11 time and temperature, जो कि है पेज नंबर 134 पे, जो आप पहले पढ़ चुके हो। आज हम वही पॉइंट डिस्कस करेंगे। यहाँ पे देखो बेटा, इसने क्या बोला, look at the watches given below and write the timing shown. आपको क्या करना है, जो इसमें टाइम दिया हुआ है वो आपने लिखना है। देखो यहाँ पे टाइम कितना हो गया, थ्री फिफ्टीन, तीन बज के पंद्रह मिनट। यहाँ पे फोर फिफ्टी, तो क्या लिखोगे, फोर फिफ्टी। क्लियर। यहाँ देखो क्या लिखोगे, सिक्स फोर्टी फाइव। कितना टाइम हो गया, सिक्स फोर्टी फाइव। यहाँ देखो, यहाँ पे कितना टाइम हो गया, फाइव ट्वेंटी। कितना टाइम हो गया, फाइव ट्वेंटी। क्लियर। नेक्स्ट देखो यहाँ कितना टाइम हो गया, नाइन फाइव। क्लियर। आगे देखो क्वेश्चन क्या कह, क्या, क्या कह रहे हैं, digital clock shows timing in. Digital का मतलब क्या है बेटा, जहाँ पे आपको नंबर्स लिख के दिखाते हैं। ठीक है, आपने देखा होगा ना बड़े बड़े घड़े लिखे होते हैं, जिसमें काउंटिंग में लिखा होता है one fifteen, two fifteen, two thirty. तो क्या डिजिटल क्लॉक शो करता है टाइमिंग को किसमें, इन नंबर्स। ठीक है, किसमें, नंबर्स में। Midnight shown by digital clock, आधी रात किस तरीके से दिखाई जाती है, जीरो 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 ऐसे शो की जाती है। ठीक है, आगे देखो one P M means, P M का मतलब क्या होता है, पी एम का मतलब क्या होता है बेटा, is it is dash time, afternoon time, yes और नो। तो क्या लिख सकते हो, afternoon time. Two A M means A M early morning, तो क्या आ जाएगा, अर्ली मॉर्निंग टाइम, या फिर मॉर्निंग टाइम भी लिख सकते हो। ठीक है, नेक्स्ट देखो थ्री आवर्स बिफोर मिडनाइट, तीन घंटे पहले किससे, मिडनाइट से, आधी रात से तीन घंटे पहले, यानी कि बारह पी एम से, बारह ए एम से तीन घंटे पहले, तो क्या आ जाएगा, nine A M, sorry nine P M. कितना आ जाएगा, नाइन पी एम। दो घंटे बाद किसके, मिडनाइट के, तो क्या टाइम हो जाएगा, जीरो टू, कितना, ए एम। क्लियर। आगे देखो number of days from twenty six July to fifth September, तो छब्बीस जुलाई से पाँच सितंबर तक टोटल कितने दिन होंगे। जुलाई थर्टी वन डेज का होता है, तो यहाँ पे पाँच दिन, पाँच दिन आपके ये फाइव प्लस फाइव टेन, और अगस्त में आपके कितने दिन होते हैं, थर्टी या थर्टी वन, कितना बेटा? Thirty one days, thirty one plus total कितने हो गए? टेन यहाँ से, तो कितने? फोर्टी वन डेज। कितने डेज? फोर्टी वन डेज। अब देखो आगे क्या कह रहा है, a game was scheduled for three hours forty minutes and started at one fifteen P M. At what time it will come to end? किस टाइम वो ख़त्म होगा? तो ध्यान से देखना बेटा आप क्या लिखोगे, किस टाइम ख़त्म होगा, क्या क्या मतलब है यहाँ पे। टाइम ऑफ स्टार्ट, ठीक है, time for start is equal to कितना टाइम है बेटा? एक पंद्रह पी एम। और total time of game, total time of game कितना है? Three hour forty minutes. Plus कर दो तो कितना टाइम हो जाएगा? Five, four and one five, three and one four, कितना? Four fifty five P M is your answer. Clear? Now move to our next question. A show started 16 p.m. and come to end at this. Then how long was the show? तो क्या करो, 825 में से इसको क्या कर दो, माइनस, तो कितना आ जाएगा? 825 में से 6, 10 को क्या कर दूं, माइनस, तो कितना आ गया? 5, 2 में से 1 गया 1, 8 में से 6 गया 2, तो कितना टाइम? 2 घंटे 15 मिनट। ठीक है, कितना टाइम लगा? टू आवर फिफ्टीन मिनट्स। आगे देखो, convert the days, convert the following. 7 days is equal to 1, 7 days is equal to 1 week, 7 days is equal to 1 week. Quarter to, यहाँ से देखो क्वार्टर टू, क्वार्टर का मतलब होता है 4 पार्ट्स में डिवाइड करना। आपके पास टोटल कितने मिनट्स होते हैं? 60 मिनट्स होते हैं, और 60 मिनट्स को आप 15 15 मिनट्स में डिवाइड कर रहे हो। क्वार्टर पास्ट 65 यानी कि 6 बजने में सिर्फ एक 15 मिनट रहते हैं, तो कितना आ गया यहाँ पे? 5:45 A M. Clear? Half past seven in the evening. Half का मतलब क्या है बेटा? आधा आधा यानी कि सेवन, सेवन का आधा यानी कि सेवन के बाद सेवन, सेवन के बाद आधा घंटा और यानी कि seven thirty P M. Evening की बात हो रही तो P M. Seven five ten in digital dash in morning. Five ten, five ten का मतलब क्या होता है? सुबह के कितने बजे हैं? डिजिटल की अगर मैं बात करूं तो डिजिटल में 5 का मतलब क्या है? Five ten A M in morning, right. आगे देखो six A M, six A M का मतलब क्या है? Morning time.
Seven P M का मतलब क्या है? इवनिंग टाइम, क्लियर। तो यहाँ से क्या आ गया? इवनिंग टाइम, क्लियर। तो बेटा ये था आपका page number 134। I hope it is clear to everyone and if you like it then please share and subscribe. Thank you so much.